अभी हम लोग एक्सराइस अप्लेशन तो दो फूल स्टाफ का एक्सराइस 3 और 4 को देखेंगे उचलिए देखे एक्सराइस 3 में क्वेश्चिन क्या कहता है फिल इंद ब्लाइश फाली अस्थानों को बरना जेस्टर ना राजा विक्ल्म के पास एक होथी चलाव जेस्टर था और जब भी को इसको पेंसिल और इसकेल से अंडर लाइन करनाँ है और आप अंडरलाईन करते चाहिए और या दिखेंगे लाइन ये शीरी होनी चाहिए The king considered भूरिया एक रेट फूर ब्लाइट में भूरिया आएगा राधा सोचा था कि भूरिया एक बहुत बड़ था Next, see He gave the justice staff in the presence of all the courtiers वा सभी दर्वालियों के सामने justice को एक छड़ी गिया courtiers आपका ब्लाइट में आएगा Next, he was not moved by all the casualty वा सभी के चाप्रूशियों से खुसामन से प्रभावी नहीं हुए ब्लाइट नाएगा casualty Next, do you have any friend to welcome you there क्या आपका को इमित्र है वहां जो आपका स्वागत करें Next, exercise four Exercise four make sentences using following phrases में से दिये गए प्रेज से वाक्ये बनाना तो वाक्ये यह फ्रेज दिया हुआ है उससे आप वाक्ये खुद से भी बना सकते हैं लेगिं वह sentence grammatically correct होना चाहिए लेखिए सबसे पहले प्रेज किसी कहा जाता है फ्रेज का हिंदी अर्थ होता है वाक्या अंस मिन्स वाक्ये का अंस तो पूरा वाक्ये का अंस है मतलब वाक्ये का कुछ चीज़े चूट गए अब उसी को चूटे उन चीज़ों को पूरा करने के लिए यह फ्रेजस दिये जाते हैं तो फ्रेजस के डिफिनेशन होता है ग्रूप ओफ वर्स विदाउट सब्जेक्ट एंड वर्ब तो सब्दों का वर समूझ जो बीना सब्जेक्ट और वर्ब का हो वर्फ प्रेजस कहलाते है तो देखे पहला प्रेजस है आल्राइट मिन्स बिल्कुल ठीक था या बिल्कुल ठीक यू मलोड भी ऑल्राइट इन एंफू देशन आप बिल्कुल ठीक हो जाओगे कुछ की दिगों में Next, in the presence of सब के समख सब के सामने या सब की उपस्खिती में She has followed me in the presence of my parents वा मुद्रिताथी मेरी माना पिता के स्वामने Next, many years ago, बहुत साल पहले They used to live here many years ago वे लोग बहुत साल पहले यहां रहां करते थे So, lift जो phrases बच रहे हैं, उसको अमलोब next class में complete करें है 30 सा अच्छा से note बनाएं और इससे पहले आपको कहा गया है कि आपको grammar भी पढ़ाई हो रही है तो grammar में आपको जो बढ़ाया जा रहा हो आपका basic है अच्छा से आपकी पस grammar का भुखी जो स्कूल से मिला है वो भी पढ़ाई होगी लिए उसका table फोड़ा आई है और इसकी लिए आपको basic चीज़ों को जानना बहुत जरूरी है इसलिए मैं जो भी grammar में बढ़ा रहे हैं, जो भी exercise दे उसको आप इमन्दारी से complete के जे अब जादे कुशियों, मत केजी, जो बढ़ाया जाता है तो स्पेदिनान देजी हो सब आपकी काम के लिए और जब लिए नेशन 5 चेप्टर हो जाएगा और parts of speech complete होगा तब आपका test होगा, इसलिए तयारी अच्छा से करेंगे और आपके notes कोफी कोई भी चांश होगा है तो नाक्यू नाक्यू